नमस्कार दोस्तों हमारे ब्यूटी के चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत हैं आज हम आपको बताने जा रहे हैं चुकंदर के लाप तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं क्या आप जानते हैं कि आपको हेल्दी रखने वाला चुकंदर यानी बीट रूट खुबसूरती ना निखाने में भी मदद करता हैं आइए जानते हैं चुकंदर के फायदे चेहरे के लिए और तचा के लिए चुकंदर के रस के लाप क्या है पहले नमबर पर चेहरे के एंटी एजिंग रूप में दूसरी नमबर पर चुकंदर के फायदे चेहरे के लिए मुहासिदूर करने में भी है तीसरा नमबर तुचा की चमक बढाता है चुकंदर का रस चौथा नमबर होटो को गोरा और गुलावी बनाए चुकंदर का रस पांचमा नमबर तुचा के लिए चुकंदर का रस लाव सूखी तुचा हाइटरेट करें छेडमा नमबर बालो के लिए चुकंदर के लाव साथमा नमबर उम्र बढ़ने के संकेतों को कम करता है चुकंदर आडमा नमबर रंज करता है रोकता है 9. सूखी तुचा को पुन्य जीवत करता है 10. तुचा के दाग दबो और उनिसान कम करता है 11. मुहासो को रोकता है 12. ऐसी चीजें जो आप चुकंदर के बारे में नहीं जानते होंगे 13. चुकंदर का जूस कब पीना चाहिए 14. चेहरी के लिए चुकंदर लाव एंटी एजिंग के रूप में क्योंकि चुकंदर बिटमेंची में उच्च होता है इसी लिए चुकंदर को तुचा के लिए अच्छा माना जाता है यहां तक की उम्र बढ़ने को संकेतों से भी बचा सकता है जैसे की जूरियों औरिंगन इस्टेट यूनिवेस्टी के सामाजिक और आहर बिटमेंची दोनों तत्वों कोसकाओं पर लापकारिक पिरभाव डालता है बिटमेंची आपकी तुचा की बहारी परत में पाया जाता है जिसे एपिडार्मिस कहा जाता है और आपके एपिडार्मिस के नीचे की तुचा की परत जिसे डार्मिस कहा जाता है डार्मिस में सामिल चुकंदर के फायदे चेहरे के लिए मुहासे दूर करने में विटमेंसी एंटी इंफिलेमेटरी गुड़ों के काराण इसका उपयोग मुहासे के उपचार में किया जा सकता है इससे मुहासे ठीक हो जाते हैं चुकंदर की रस में पाई जाने बाले बिटमेंस ही के आहार पर अपने दावी को सही ठेहरा सकते हैं चुकंदर का रस तेली ये तुचा पर होने बाले मुहासे और फुन्सियों से लड़ने में अधबुत कार करता है चुकंदर का रस गाजर का रस या ककड़ी की रस से पीने से एंटी आक्सिडेंट से भर होता है और तुचा के लिए स्वस्त को बहतर बनाने में काफी फैदे मंद होता है यदि आप मुहाँ से पीड़ेत हैं तो दो चमच ताजा चुकंदर की रस को साधा दही के साथ मिलाएं और प्रिभाविच छेट पर लगाएं इसे पंदरा मिनिट के लिए छोड़ दें और धोलें यह निसान छोड़े बिना मुहाँ से सुख जाते हैं दोस्तों तोचा की चमच बढ़ाता है चुकंदर का रस एक गिलास रस ताजा चुकंदर के रस को एक गिलास आपको भीतर से चमचनी में मदद कर सकता है बिसे यहली पधातु को खतम करकर रक्त को सुध करता है और तुरंत तुचा की चमक को बढ़ा देता है चहरे से मिर्त तुचा कोसकाओं को हटाने के लिए और इसे सौप दिखने के लिए दिरियंत रूप से चुकंदर करस लगाए होटो को गोड़ा और गुलावी बनाए चुकंदर चुकंदर करस अगर आप होटो पर उसे परफेक्ट नियचलन रसीले रंग को प्राप्त करना चाहते हैं तो चुकंदर का और रुख करें हर रात सोने से पहले होटो पर चुकंदर करस लगाए और आप दस दिनों के बीतर नरम गुलावी होटो को देखना शुरू कर देंगे दोस्तों तोचा के लिए चुकंदर का रस लाप सूखी तोचा को हाइटरेट करें चुकंदर आपकी तोचा को हाइटरेट करना और खुजली से निपटने का सबसे अच्छा तरीका है सहाद दूद के साथ चुकंदर का रस सामान मात्रा में मिलाएं और इस पिरभावित जगा पर लगाएं इसे सूखने दें और गुनगोने पानी से साप करें यह है आपकी तोचा को अधिक समय तक हाइटरेट रख किता है बालू को सुन्दर बनाता है चुकंदर का रस यदि आप बार बार बालू के जढ़ने से पिरथ हैं तो अपने देने काहार में चुकंदर का रस सामिल करें चुकंदर इससे आपके बालों का जणना बंध हो जाएगा और बाल सुन्दर हो जाएंगे हमारा वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद